कि शरीर में पोस्चर से रिलेटेड हर तरह की प्रॉब्लम ऑस्टियोपैथी में निदान संभव है। जिस तरह घुटनों की कार्टिलेज अभी के ज़माने में जो युवा है उनके ख़त्म हो रहे हैं, उसका मुख्य कारण अपन को देखना चाहिए। ट्रीटमेंट की प्रणाली पचास तरह की होती है, परंतु वो रोग हुआ क्यों, उस रोग को जानने का एक मुख्य तरीका अपने शरीर में खुद के पोस्चर के ऊपर एक रिसर्च बना के देखना चाहिए। पहले के ज़माने में जैसे मोजरी जिसे कहते हैं, जूते जिसे कहते हैं, उनका एक विशेष चयन होता था। तो मोजरी आदमी पहनता था, वो चमड़े की बनती थी, तो उसको अपने स्किन पे नहीं लग जाए, मतलब छिल नहीं जाए, तो उसको तेल पिलाया जाता था। जब तेल पिला के मट्टी में चलते तो वो उसका वेट एक से डेढ़ के जी ऑटोमेटिक हो जाता था। जब एक किलो का वज़न लेके जब पेशेंट या कोई भी साधारण आदमी पैदल चलता है तो वो एक किलो का वज़न लेके चलने से उसके घुटनों के बीच में जो स्पेस है वो बढ़ जाता है। तो उसके जीवन में कभी कार्टिलेज ख़त्म नहीं होती है। आज के ज़माने में जो घुटने के रोग हो रहे हैं उनका सबसे बड़ा और मुख्य कारण है वेट लॉस जूते। जितना हल्का जूता होता है तो वो जैसे ही अपन जूते ज़मीन पे प्रेस करते हैं डायरेक्ट जाके कार्टिलेज पे इफेक्ट करते हैं। नहीं तो पहले स्पंज काम कर ले लेता है, फिर कार्टिलेज पे इफेक्ट आता है, तो कार्टिलेज सेप हो जाती है उन वेट की वजह से। तो आज के युग में मेरा ऑस्टियोपैथ का मानना यही है कि आप अपने जूतों का चयन ऐसा करें जिससे कि घुटनों का रोग कभी नहीं हो। जिसमें अगर हो सके कि अपन घुटने की वजह से चप्पल या जूते ऐसे भारी नहीं पहन सकते हैं किसी कारण से, तो प्रतिदिन दो के जी के कप वेट बाज़ार में सर्जिकल की दुकान पे मिलेगा, वहाँ से आप परचेज़ कर लें। और पाँच मिनट सुबह पाँच मिनट शाम को बड़ी कुर्सी पे बैठ के पाँव को केवल हिलाएं। हिलाने मात्र से आपकी कार्टिलेज में जो गैप होना चाहिए वो वापस यथावत हो जाएगा। वह आने वाले समय में जो अभी तीस साल में घुटने ख़त्म हो रहे हैं, वापस आपके नब्बे साल तक वो घुटने बहुत ही आराम से चलेंगे। अब ये तो हुआ होने का कारण। अब इसका उपचार, जब घुटनों की पोजीशन कार्टिलेज डैमेज होती है तो उसके साथ साथ वहाँ पे एसिड फॉर्मेटेशन भी होने लग जाता है। वो एसिड उन नर्व के ऊपर जाके फ्रेश ब्लड घुटने की कार्टिलेज को देना बंद कर देता है, तो भी आपकी कार्टिलेज में वहाँ सूखापन महसूस होने लग जाता है। और धीरे धीरे जिस तरफ से सूखापन हुआ उस तरफ के घुटने आपस में चिपकने लग जाते हैं। जैसे लेफ़्ट साइड का हुआ तो आपके नी की जो पोजीशन है उसका लेफ़्ट वाला हिस्सा है वो अंदर की तरफ दबने लग जाएगा। ऐसे उसकी चाल में बदलाव आ गया। अब अगर अपन वेट वाली एक्सरसाइज कर लें तो ये चौबीस घंटे में एक बार भी करें तो भी वो आपको ठीक रखेगी। ऑस्टियोपैथी में इसका मैनिपुलेशन का एक प्रोसेस है जिसमें घुटने के ऊपर एक मैनिपुलेशन प्रोसेस करके उसका स्पेस बढ़ाया जाता है। ये स्पेस यथावत पोजीशन में वापस उसके घुटने ख़राब नहीं हो, उसके लिए उसको नियमित व्यायाम का अभ्यास दिया जाता है।